अंग्रेजन बहू का कन्या पूजन। कार्तिक पढ़ाई के लिए अमेरिका गया था। वहां उसे कैथरीन नाम की फॉरेनर लड़की से प्यार हो गया। दो साल बाद वो उससे शादी करके इंडिया में एक छोटे से शहर में उसे ले आता है, जहां उसकी मां अंबिका चौखट पर उसे देखकर कहती है,
अरे वाह, मेरा बेटा, मेरा कार्तिक आ गया। पता है कब से तेरी राह देख रही थी मैं, और तेरे साथ में ये अंग्रेजन लड़की कौन है?
माँ, ये बहू है आपकी कैथरीन, मुझे अमेरिका में ही मिली। हम दोनों साथ में रह रहे थे। बातचीत बढ़ाने से हमें प्यार हो गया, इसलिए हमने यहाँ आकर शादी कर ली।
हे भगवान, बेटा ये तूने क्या कर दिया? अरे मैं तो सोचती थी कि अपनी पसंद की कोई गांव की सर्वगुण संपन्न बहू लाऊंगी जो सारा घर संभाल लेगी, पर अंग्रेजन को तो कुछ नहीं आएगा ना। ये मेरी भाषा समझ सकती है ना मैं इसकी, और घर के ये तौर तरीके, यहाँ की संस्कृति से कुछ नहीं आता।
माँ, मेरी बात तो सुनिए।
कार्तिक, एक मिनट। मम्मी जी, मुझे आपकी बात समझ आती है, इन्होंने मुझे वहाँ सब सिखा दिया है। Don't worry, मैं यहाँ की सारी संस संस्कृति अपना लूंगी। हाय ला, अरे मेरी अंग्रेजन बहू को तो सब कुछ समझ आता है, मजा आ गया। अब तो कोई दिक्कत वाली बात भी नहीं है। मैं तो बड़ी खुश हूँ बहू तेरी बात सुनकर। हाय नजर ना लगे, तुम दोनों यहीं रुको, मैं अभी आरती की थाल लेकर आती हूँ।
देखा कैथरीन, मैंने कहा था ना माँ को तुम बहुत पसंद आओगी। बस तुम्हें थोड़ा सा वेट और प्रैक्टिस करना है, और दो साल में मैंने तुम्हें सब कुछ सिखा दिया।
Thank you Kartik, तुम्हारी वजह से माँ जी ने मुझे एक्सेप्ट कर लिया।
तभी अंबिका आरती की थाली लाकर अपनी बहू का गृह प्रवेश करती है। अगले दिन अंबिका अपनी बहू को साड़ी पहनाकर तैयार करती है और उसे भारतीय संस्कृति के रूप में देखकर कहती है,
अरे वाह, मेरी बहू कितनी सुंदर लग रही है, कोई कह नहीं सकता यह मेरी अंग्रेजन बहू है। तू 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 नजर ना लगे। मम्मी जी, आप बताइए आज नाश्ते में मैं क्या बनाऊं? बहू तेरा जो दिल करे तू वह बना ले। ठीक है माँ जी, फिर मैं मटर पनीर, डेजर्ट में खीर और पूरी सब्जी बना लेती हूँ। हाँ हाँ बहू, कुछ भी बना ले, मैं तो तेरे हाथ का स्वाद चखने के लिए बेसब्र हो रही हूँ। बस माँ जी, मुझे थोड़ा सा टाइम दो।
तभी कैथरीन रसोई में जाकर खाना बनाती है, फिर अपने पति और सास को खिलाती है, जिसके बाद वो उसे शगुन देते हैं और गले का हार। यह देखकर कैथरीन कहती है,
ओह वाह mummy ji, it's so beautiful. शुक्रिया मुझे ये शगुन देने के लिए।
सब अच्छे से रख लो, माँ का प्यार है ये। वक्त गुजरता है। कैथरीन अपने ससुराल में उन दोनों का बहुत अच्छे से ख्याल रखती है। अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए एक दिन कार्तिक किसी प्रोजेक्ट में पैसे लगाता है, जहां एक हफ्ते बाद उसे पता चलता है कि उसने किसी फ्रॉड प्रोजेक्ट में पैसे लगाए थे, वो भी लोन लेकर। इसलिए लोन वाले उसके घर को खाली करने के लिए कहते हैं। तभी कैथरीन कहती है,
Why we leave this house? हमारी इसमें कोई गलती नहीं है, हमारे साथ फ्रॉड हुआ है, हमने केस भी दर्ज किया है। आप हमें थोड़ा समय दीजिए, हम कहाँ जाएंगे?
हाँ सर, हमें थोड़ा टाइम दीजिए, हमारे साथ फ्रॉड हुआ है, मैं अपनी माँ को और पत्नी को लेकर कहाँ जाऊंगा? देखिए, आपकी बात मैं समझ सकता हूँ, लेकिन मेरे जो सीनियर्स बैंक में हैं वो तो नहीं समझेंगे ना। आपने तो लोन लिया है, तो उसके अगेंस्ट हमें एक्शन लेना पड़ेगा। We are very sorry, आप जल्दी से घर खाली कर दीजिए।
अब क्या होगा? क्या सच में हमें अपने घर से बेघर होना पड़ेगा?
चलिए माँ, अब कोई और रास्ता नहीं है, हम कुछ ना कुछ जुगाड़ कर लेंगे। तभी वो सब अपना सामान बांधकर घर को खाली कर देते हैं, जहां बैंक के ऑफिसर उनके घर पर ताला लगा देते हैं। ऐसे में वो सब भटकते भटकते किसी मंदिर के किनारे आ जाते हैं, जहां कार्तिक को एक झोपड़ी दिखती है। वो एक आदमी को रोक कर कहता है, अरे भाई साहब, भाई साहब, क्या हमें यहाँ पर रहने के लिए एक कमरा खाली मिल सकता है? हम तीन लोग हैं। अरे हाँ हाँ बिल्कुल, वो सामने वाली झोपड़ी मेरी है, बिल्कुल खाली है। दो हजार लूंगा उसके एक महीने के, अगर किराया मंजूर है तो रह लो।
कार्तिक, मेरे पास सेविंग है, ये दे दो।
कैथरीन, तुम कितनी अच्छी हो कि तुमने ऐसे समय के लिए पैसे बचा रखे थे। कार्तिक रमेश नाम के व्यक्ति को किराए के पैसे देकर वो झोपड़ी में रहने लगते हैं और बचे हुए पैसों से कार्तिक घर का कुछ दिन का राशन ले आता है, जहां वो अपना कम में गुजारा करने लगते हैं। घर की स्थिति डामाडोल हो गई थी, अपना मन मार के खाने के लिए भी सोचना पड़ रहा था। कार्तिक को छोटा मोटा काम मिल जाता है, जिससे सिर्फ नाम मात्र घर का खर्चा चल रहा था। वहीं दूसरी ओर अंबिका की तबीयत खराब होती है। दरअसल एक बार पेट में बहुत दर्द होता है, जहां डॉक्टर बताते हैं कि उसकी पथरी का ऑपरेशन करना पड़ेगा, वो भी जल्द से जल्द, पर इसके लिए उन पर पैसे नहीं थे।
कार्तिक, सुना आपने हमें पैसों का इंतजाम करना होगा।
वो तो ठीक है, पर कहां से करवाऊं समझ नहीं आ रहा। पहले ही बैंक वाले से कर्जा ले रखा है, तो अभी कहीं से भी नहीं ले सकता। माता रानी मेरी मदद करो। तभी वो अपनी मां को हॉस्पिटल से घर ले आते हैं। अगले दिन अंबिका कहती है,
बहू, कल से नवरात्रि शुरू है, भले ही हमारे घर में कुछ भी ना हो पर हम बहुत दिन तक माता रानी की पूजा जरूर करेंगे। तुझे इन सब की जानकारी तो है ना? यस मामी जी, नौ दिन तक व्रत रखकर माता रानी को भोग लगाते हैं और फिर नौ कन्याओं को नवमी वाले दिन कंचिका खिलाते हैं। अरे वाह, मेरी अंग्रेजन बहू को ये सब भी पता है। बस अब हम माता रानी की श्रद्धा भक्ति करेंगे, वही हमारा बेड़ा पार करेंगी। हाँ मामी जी।
ऐसा कहकर कैथरीन अपने पति के साथ घर की साफ सफाई करती है और पूजा का नारियल, चुनरी इत्यादि सामान लाकर अगली सुबह घर साफ करके माता रानी की चौकी लगाती है, जहां सब बैठकर आरती करते हैं।
अम्बे तू है जगदम्बे काली, जय दुर्गे खप्पर वाली, तेरे ही गुण गाए भारती, ओ मैया हम सब उतारे तेरी आरती।
बोलो अम्बे माता की जय, जयकारा शेरा वाली दा, बोल सांचे दरबार की जय।
बहू, हमारे घर में जो भी है माता रानी को उससे ही भोग लगा दे, क्योंकि हमारे पास और कुछ नहीं है। जी मामी जी।
ये कहकर कैथरीन माता रानी को गुड़ का भोग लगा देती है। आठ दिन बीत जाते हैं। कार्तिक कैथरीन को पैसे नहीं दे पाता, तो वो कहती है,
अरे अब मैं कैसे नौ कन्याओं को खाना खिलाऊंगी, तुम्हारे पास पैसे भी नहीं हैं। हे माता रानी, हमारी मदद करो।
मैं अपने मालिक से बात करके आता हूँ।
मम्मी जी, मैं कोई काम देख लेती हूँ जिसके आज के ही आज ही मुझे पगार मिल जाए। आप अपना ख्याल रखिए।
दोनों पति पत्नी बाहर चले जाते हैं, जहां एक आदमी कहता है, अरे आइए आइए, जो इस अंगारों पर चलेगा उसे मिलेंगे पूरे पांच हजार रुपए।
क्या अंगारों पर चलना होगा? मुझे ये करना ही होगा। भैया, मुझे इन अंगारों पर चलना है।
आइए आइए। ऐसा कहकर कैथरीन अंगारों पर कुछ देर तक चलकर उसे पार करती है। ये दृश्य देखकर वो आदमी जो कि माता रानी का शेर था, मन में बात करते हुए माता रानी अपने शेर से कहती है, माँ, अब तो आपको यकीन हो गया है ना कि कैथरीन आपकी बहुत बड़ी भक्त है। आप उसकी और कितनी परीक्षा लोगी।
कैथरीन और उसके परिवार की परीक्षा खत्म हो चुकी है। मुझे उसे दर्शन स्वयं देने होंगे।
आखिर ये तो माता रानी की लीला थी। अंगारों पर चलने के बाद उसे वो पैसे मिल जाते हैं, जिससे अगले दिन वो नौ कन्याओं को घर पर भोजन खिलाती है। तत्पश्चात नौ कन्या एक में समा जाती हैं। फिर माता रानी प्रकट होकर कहती हैं,
कैथरीन, कार्तिक, मैं तुम दोनों की अग्नि परीक्षा से बहुत प्रसन्न हूँ और तुमने भरपेट मुझे भोजन कराया, इसीलिए मैं तुम्हारा घर, व्यवसाय सब वरदान स्वरूप तुम्हें लौटाती हूँ और अंबिका को निरोगी काया देती हूँ। माता रानी, आपने हमें दर्शन देकर धन्य कर दिया और जो वरदान मुझे और मेरे बच्चों को दिया है उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। माता रानी, हम धन्य हो गए आपके दर्शन पाकर।
बोलो सच्चे दरबार की जय। माता रानी अपने दर्शन देकर अंतर्ध्यान हो जाती हैं। साथ ही वरदान स्वरूप कार्तिक को अपना पुराना बिजनेस, घर, सब चीज वापस मिल जाती है, जिससे वो खुशी खुशी रहने लगते हैं। माता रानी के भक्तों, कभी भी आप किसी विकट परिस्थिति में परेशान मत होइए। सदैव माता रानी पर भरोसा रखिए, वो अपने भक्तों की बेड़ा पार कर ही देती हैं।
अरे मोहिनी, शिल्पा, अनाया, तुम तीनों कहाँ जा रही हो इतनी सुबह सुबह? माँ जी, क्या आपको पता नहीं, आज शनिवार का दिन है, हम तीनों अपनी पार्टी में जा रही हैं। अब क्या आप हमें यहाँ अपनी बातों में उलझा कर ही रखोगी या फिर हमें जाने भी दोगी? वैसे भी हम तीनों बहुत लेट हो चुके हैं, बाकी की बातें हम माँ जी रात को आने के बाद आपस में कर लेंगे। मोहिनी, शिल्पा, अनाया तीनों ही ऐसा कहने के बाद अपनी पार्टी के लिए निकल जाती हैं। कुछ ही देर में वह पार्टी में पहुंच जाती हैं, जहां वह टेबल पर अपनी कुछ सहेलियों के साथ बैठी होती हैं और ताश खेल रही होती हैं। अब मेरी बारी, ये मेरे ताश का पत्ता। अरे वाह, तुम्हारे पास तो हुक्म का इक्का है। लगता है कि हर बार की तरह इस बार भी ये तीनों ही जीतेंगे। ये तो होना ही है, आखिर हम अमीर भी तो हैं, इसी की वजह से हैं। और फिर ये सब दिमाग का खेल है, तो तुम सभी के दिमाग में नहीं आने वाला। देखते देखते शिल्पा, मोहिनी और अनाया तीनों ही वह ताश की बाजी जीत जाती हैं और सारा पैसा लेकर घर लौट आती हैं। लेकिन घर पर आते आते उन्हें आधी रात का समय हो जाता है। तुम्हें इतनी रात कैसे हो गई आते हुए, जबकि तुम सुबह की निकली हुई हो? जब देखो सवाल जवाब सवाल जवाब। अरे आपको कोई और काम नहीं है कि हम तीनों के ऊपर ही क्यों निगरानी रखे रहती हो? थोड़ा सा ध्यान अपने बेटों के ऊपर भी रख लो, क्योंकि जो वो कर रहे हैं वो कुछ ज्यादा ही हो रहा है। देखो माँ जी, आप भी जानती हो और हम भी जानते हैं कि आपके तीनों बेटे दो नंबर का काम कर रहे हैं और उसमें हम भी शामिल हैं, जिसके चलते हम आज इतने अमीर हो रहे हैं। पूरे शहर में हमारे जितना रईस इंसान कोई नहीं है, इसलिए आपको हमारे ऊपर इतनी निगरानी रखने की कोई जरूरत नहीं है। मेरे तीनों बेटे तो पागल हो चुके हैं, मैं उन्हें नहीं समझा सकती, लेकिन तुम तीनों तो समझदार हो। अगर तुम समझ जाओगी तो तुम तीनों मेरे बेटे को समझा सकती हो। इस अमीरी का घमंड बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। हम अमीर हैं तो इसमें हमारी क्या गलती है? इतने अमीर होने के बाद भी हम अपने शौक को पूरा ना करें तो ऐसे अमीर होने का भी क्या फायदा? मुझे तो लगता है माँ जी, आपको हमारे ऊपर से इतना ध्यान हटा देना चाहिए और हमें अपनी जिंदगी जीने देनी चाहिए, जो कि आप हमारा पीछा पकड़ कर बैठी हो। मोहिनी, शिल्पा, अनाया तीनों ही ऐसा कहने के बाद अपने कमरे में चली जाती हैं, जिसके बाद धनवंती भी अपने कमरे में जाकर अपने आप से कहती है, पता नहीं मेरी तीनों बहुओं को क्या हो गया है, उन तीनों को मेरी बात समझ ही नहीं आ रही है। हे भगवान, अब मैं क्या करूं और कैसे इन सबको रोकूं? इन्हें पैसों का इतना शौक चढ़ गया है कि ये किस तरह पैसा कमा रहे हैं इसके बारे में एक बार भी नहीं सोच रहे।
धन्वंतरी सोच सोच कर सो जाती है। वहीं दूसरी तरफ एक मीडिया वाले ने उनकी सारी बातें रिकॉर्ड कर ली होती हैं, जिसके चलते हुए वो बहुत खुश होता है।
सिंघानिया परिवार का तो मैं अब वो हाल करूंगा जो उन्होंने अपने सपने में भी नहीं सोचा होगा। आज इनकी हकीकत का पर्दाफाश हुआ है और ये वीडियो कल पूरे चैनल पर वायरल हो जाएगी, जिसके बाद इनकी हालत बहुत बुरी हो जाएगी।
राघव उमेश का सबसे अच्छा दोस्त था, लेकिन जब से उमेश अमीर हुआ उसने राघव का साथ छोड़ दिया था, जिसके बाद राघव को इस बात का बहुत बुरा लगा और वह उमेश से किसी भी तरह बदला लेना चाहता था। राघव ने ये वीडियो वायरल कर दी, जिसके चलते पुलिस वाले धन्वंतरी के घर पर आते हैं और उमेश के साथ साथ उसके दोनों भाइयों को भी गिरफ्तार कर लेते हैं।
हमें अपना काम कर लेने दीजिए, अगर आप हमारे काम में दखलंदाजी करेंगे तो अच्छा नहीं होगा। उन तीनों के खिलाफ अरेस्ट वारंट निकला है। आपके तीनों बेटे गलत काम करके पैसा कमा रहे हैं जो गैर कानूनी है। इसकी सजा तो उन्हें भुगतनी ही होगी।
ये सब झूठ है, मेरे बेटे को छोड़ दो, इनका कोई कसूर नहीं है।
माँ हमें बचा लो, माँ हम जेल नहीं जाना चाहते। अरे हमें छोड़ो, हमने कुछ नहीं किया है, आप हमें क्यों पकड़ रहे हो? देखो ऐसा कुछ नहीं है, हमें छोड़ो, हम कोई मुजरिम नहीं है।
उमेश के सामने राघव आता है और कहता है।
आखिरकार राज मैंने अपना बदला ले ही लिया। राघव के बच्चे, मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं, मैं तुझसे इसका बदला लेकर ही रहूंगा।
धनवंती के तीनों बेटे गिरफ्तार हो जाते हैं, जिसके बाद धनवंती कुछ नहीं कर पाती। उसके पास अब अपनी सारी दौलत और जायदाद बेचकर अपने बेटों को छुड़ाने के अलावा और कोई उपाय नहीं बच पाता, जिसके चलते वह अपनी सारी प्रॉपर्टी और अपनी सारी संपत्ति बेचकर अपने तीनों बेटों को भी किसी तरह जेल से छुड़ा लेती है। लेकिन अब उनके पास कुछ भी नहीं बचा था और ना ही उनके पास रहने की कोई जगह थी। तभी उनके सामने उनका नौकर हरीलाल आता है और कहता है।
मालकिन, जब से मैं यहाँ शहर में आया हूँ आपने मुझे अपने घर पर पनाह दी है और हमेशा मेरी सभी जरूरतों का भी ध्यान रखा है। आज आपके ही बदौलत मैं यहाँ कमा पा रहा हूँ। मेरे पास ज्यादा कुछ नहीं है, एक छोटा सा घर है जिसमें एक कमरा खाली है। अगर आप चाहो तो उसमें रह सकती हो।
धनवंती के बाद छत नहीं थी, जिसके चलते वह अपनी तीनों बहू और तीनों बेटों के साथ हरीलाल के घर पर पहुंच जाती है, जहां उसे एक कमरा मिल जाता है। देखा तुम लोगों ने, तुम्हें जितना पैसों का लालच था आज उतना ही सब कुछ तुमसे छिन गया। अब तुम्हें सिर्फ एक इस कमरे में गुजारा करना होगा।
एक कमरे में हम सब कैसे रह पाएंगे?
हे भगवान, इस नर्क में रहने से अच्छा होता कि मैं मर जाती। मुझे तो यहाँ पर बहुत ज्यादा घुटन हो रही है। मैं इस गरीबी में नहीं जी सकती माँ जी, हमारे लिए कोई और ठिकाना ढूंढिए। मैं अब कोई ठिकाना नहीं ढूंढ सकती, जितना है उसमें खुश रहो। और हाँ, आज से तुम्हें इसी कमरे में गुजारा करना होगा। ये सब तुम्हारी ही करनी का नतीजा है जो तुम्हें भोगना पड़ रहा है, अब इसे भोगो। धनवंती अपने हाथ हिला देती है, जिसके बाद उन तीनों को उस छोटे से कमरे में गुजारा करना पड़ता है। रोजाना तीनों में खटपट शुरू हो जाती है।
अरे कल तो तुम आराम से सोई थी बिस्तर पर, आज मुझे सोने दो। किसने कहा कि मैं आराम से सोई थी? मैं बिल्कुल भी नहीं सोई, मुझे सोने दो। तुम दोनों में से यहाँ पर कोई नहीं सोएगा, मैं ही सोऊंगी। तीनों में बहस होने लगती है। कुछ देर बाद वहां पर धनवंती आ जाती है और खाट पर आराम से सो जाती है, जिसके चलते उन तीनों की खटपट बंद हो जाती है। ये लो, कर लो बात, भैंसों के झुंड में लोमड़ी का फायदा। वह तीनों अपने बाकी के काम करना शुरू कर देती हैं। ऐसे ही उन्हें एक कमरे में गुजारा करने की धीरे धीरे आदत पड़ जाती है। जब हमारे पास इतना बड़ा बंगला और खूब सारे पैसे थे तो हमने कितना पैसा बर्बाद किया, कभी हमने गरीबों के बारे में नहीं सोचा। अगर हमने सोचा होता तो हमारे साथ ऐसी परेशानियां कभी नहीं होती, और फिर हमने कभी भी सीधा रास्ता नहीं चुना। देखो आज हम एक ही कमरे में कैसे गुजारा कर रहे हैं। काश हमने ये पहले ही सोचा होता, लेकिन अब मुझे अपनी गलती का पछतावा है। मैं मेहनत करके पैसे कमाना चाहती हूँ। मोहिनी की बात पर अनाया और शिल्पा भी अमल करती हैं, जिसके बाद वह तीनों नौकरी ढूंढना शुरू कर देती हैं। एक तरफ उन तीनों को भी नौकरी मिल जाती है तो दूसरी तरफ धनवंती के तीनों बेटों को भी नौकरी मिल जाती है, जिसके चलते धनवंती के तीनों बेटे और तीनों बहू अपना मेहनत करके पैसा कमाते हैं और खुद के लिए घर खरीद लेते हैं, जिस घर में वो रहना शुरू कर देते हैं। आज जब तुम तीनों इतनी समझदार हो गई हो तो मुझे बहुत खुशी मिली है। तुम तीनों ने समझदारी से काम लिया और अपनी मेहनत से इस घर को खरीदा। काश तुमने पहले ही सोच लिया होता। चिंता मत करो माँ जी, अब हमें समझ आ गई है कि कम पैसे और गरीबी में कैसे गुजारा करना पड़ता है। अब अगर हम अमीर हो भी जाएंगे तो हम वही गलतियां दोबारा नहीं दोहराएंगे। यही हमने अपनी गलतियों से सीखा है। तो कहते हैं ना, जब गरीबी की चोट सर पर लगती है तो अच्छा अच्छा सुधर जाता है। इसी प्रकार धनवंती की तीनों बहू और उसके तीनों बेटे सुधर जाते हैं और वह अपनी मेहनत से पैसा कमाकर जीना शुरू कर देते हैं और अपने जीवन में खुशी खुशी रहते हैं।